जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं bpsc tre 4.0 exam के लिए। मैं अभी आपका चैप्टर वाइज एमसीक्यू क्वेश्चन करा रहा हूं, ठीक है। और इसमें 2200 क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है। और ये आपका प्रीवियस ईयर में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया गया है कि T R E 1, T R E 2 और टी आर ई 3 में और एस टी ई टी के एग्जाम में भी ये सारे प्रश्न पूछे गए हैं। उन्हीं सब का मैं सोल्यूशन आपके बीच लेकर आ गया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको देखते हैं। तो आज हम लोग 11 चैप्टर पढ़ने वाले हैं, ठीक है, चैप्टर 11। और इस चैप्टर में हम लोग बाटा यानी कि डिस्काउंट से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन बोला है कि किसी खिलौने के अंकित मूल्य पर 10% बट्टा देने पर एक दुकानदार को 20% का लाभ होता है। यदि 20% का बट्टा दिया जाए तो उसका लाभ होता है। चलिए इसको देखते हैं। तो देखिए अंकित मूल्य को हम 100 रुपया मान लिए और 10% जब हम बाटा देंगे विक्रय मूल्य पर तो क्या हो जाएगा, 100 गुने 10% यानी 90 हो जाएगा, 10 कम होगा तो बट्टा 100, और काटेंगे तो कितना हो जाएगा, 90 रुपया हो जाएगा, 10% बट्टा काटेंगे तो। उसके बाद में अब क्रय मूल्य पर तो ये 90 रुपया जो हुआ इस पर हम क्या करेंगे, हम्म, 20% की लाभ बोला गया था ना, तो इसलिए हम क्या करेंगे यहाँ पे 100 बटा क्या हो 20 बढ़ा देंगे 120, और इसको काट छट काटेंगे इसको, ठीक है। तो काट छट करने पर हमें कितना आ जाएगा, 75 आ जाएगा, ठीक है। आप आसानी से इसको काट सकते हैं, एक सोना से एक सोना काट लीजिए, ठीक है। और उसके बाद में क्या करिए, इसको 3 से काट लीजिए या ऐसे काट लीजिए, तीन जीरो से इसको 0 काट लीजिए, फिर तीन चौके बारह, फिर तीन तीन नौ, ठीक है। फिर 4 से 25 कर में काट लीजिए और 3 से फिर 25 से काटी गुना करिए, 75 रुपया आ गया। अब 20% जब बट्टा पर विक्रय मूल्य की बात कर ले तो कितना, 20% पर बट्टा अगर हो रहा है तो कितना हो जा रहा है, 80 होगा ना, 20 कम हो जाएगा तो, और गुने 100 कितना हो जाएगा। और यहाँ परसेंट की बात हो रही है ना, तो परसेंट यानी बटा 100 जैसे ही करोगे तो इकट के कितना आ जाएगा, 20% बटा पर यानी 80 हो जाएगा, 100 पर 20% बटा करेंगे तो। अब यहाँ पे हमें जो पता चल गया है, क्रय मूल्य पता चल गया कितना हो गया, 75 रुपया, और ये और 20% बटा करने पर इसका विक्रय मूल्य कितना हो गया, 80 रुपया। और लाभ देखेंगे हम तो इसे 80 में से 75 कम करेंगे तो 5 रुपया लाभ हो गया। तो लाभ परसेंट निकालना है तो लाभ परसेंट यानी कि क्रय मूल्य कितना आया था, 5, नहीं लाभ कितना आया था, तो लाभ हमें 5 पता था ना, तो ये लाभ बटा सौ, लाभ, लाभ बटा क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य कितना था 75, देख लीजिए यहाँ पे 75 हमें क्रय मूल्य पता है ना, 75, तो लाभ बटा क्रय मूल्य, ठीक है, ये फॉर्मूला हो गया, और गुने 100, और इसी को काट कूट करिए तो पच्चीस तीन पचहत्तर और पच्चीस चौका सौ है ना, पाँच चौका बीस हो जाएगा, नीचे 3 हो जाएगा। इसको आप पूर्णांक में तोड़िएगा तो छह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, है कि नहीं।
तो ये लीजिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर आपका कितना, ऑप्शन नंबर बी हो गया। अगला देखिए, अगला सवाल क्या बोल रहा है इसको देखिए, कह रहा है कि चार सौ रुपया अंकित मूल्य के एक खिलौने गाड़ी को आठ प्रतिशत के दो क्रमिक बटे पर बेचा गया। यदि दुकानदार अस्सी सोलह परसेंट, यदि दुकान दुकान जो है सोलह प्रतिशत की अकेली बट्टा की घोषणा कर दें करें तो यह उससे होने वाली हानि कितना होगी, ये देखना है। तो चलिए इसको देख, ये देखिए आठ परसेंट का दो क्रमिक बटा पर विक्रय मूल्य देखना है। तो आठ परसेंट का तो सौ में से आठ कम करेंगे कितना हो, कितना होगा, बानवे, यानी बानवे बटा सौ, बानवे बटा सौ दो बार कर लेंगे हम, ठीक है, और गुने चार सौ, ठीक है, ठीक है ना, चार सौ पर करना था, तो ये दो शून्य से दो शून्य कट गया। अब ये कितना बच गया, अब यहाँ पे बानवे गुने बानवे गुने चार करेंगे तो इतना आ जाएगा, और ये नीचे सौ, और सौ से जैसे ही आप भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ अड़तीस दशमलव पाँच छः रुपया, पाँच सौ रुपया हो जाएगा। और सोलह परसेंट अगर अकेली बटा पर अगर विक्रय मूल्य देखा जाए तो चार सौ का ये सोलह परसेंट जब कम करेंगे तो चौरासी परसेंट हो जाएगा, यानी चौरासी बटा सौ, और इसको हम जब चार सौ गुने चौरासी बटा सौ करेंगे, काट कूट करेंगे, गुना उना करेंगे तो तीन सौ छत्तीस रुपया हो जाएगा। अब हमें हानि पूछा गया था, तो हानि कैसे पूछा गया है, तो हानि बराबर कितना हो जाएगा, तो जो हमें यहाँ से क्रय मूल्य पता चल गया है, विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य गुने यहाँ पे ये जो सोलह परसेंट पर जो आ रहा था तीन सौ छत्तीस, और ये दोनों को जैसे ही हम माइनस कर लेंगे, डिफरेंस करेंगे, तो हमें पता चल गया दो दशमलव पाँच छः, यानी कि दो दशमलव पाँच छः रुपया इतना आपका हानि हो जाएगा, है ना। उससे उसके तुलना में ये देखिए तीन सौ अड़तीस दशमलव पाँच छः रुपया प्राप्त हो रहा था और सोलह परसेंट के अकेली बांटा दिया जा रहा था, तो इस पे आपका तीन सौ छत्तीस रुपया ही हो रहा था, यानी हानि कितना का हो गया, दो दो दशमलव पाँच छः रुपया इसका हानि हो गया, ठीक है। तो इसका हानि ऑप्शन नंबर ए हो गया दो दशमलव पाँच छः। अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि किसी वस्तु का मूल्य जो है तीस परसेंट बढ़ाकर उस पर दस परसेंट तथा दस परसेंट को क्रमिक बटा दिया जाए तो अंतिम लाभ प्रतिशत कितना होगा। चलिए इसको बना, ये देखिए किसी वस्तु का वास्तविक मूल्य सौ रुपया है और अंकित मूल्य जो है सौ का कितना भाई, तो तीस परसेंट क्या बोला था, देख लीजिए, बोला था यहाँ पे कि तीस परसेंट पहले बढ़ाना था, ठीक है, तीस परसेंट उसको किसी वस्तु का मूल्य बढ़ा करके या दस दस परसेंट बटा करना था, तो तीस परसेंट बढ़ा गया तो एक सौ तीस हो गया, दस दस परसेंट बटा करेंगे तो सौ में से दस कम करेंगे, फिर सौ में से दस कम करेंगे तो नब्बे नब्बे हो जाएगा। और परसेंट की बात हो रही है तो बटा सौ लगा देंगे, इसमें भी बटा सौ, इसमें भी बटा सौ। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, पता चल जाएगा। तो ये दो शून्य से दो शून्य यानी सौ से सौ खत्म हो गया, एक शून्य से एक शून्य खत्म, फिर एक शून्य से एक शून्य खत्म, और फिर एक शून्य से एक शून्य खत्म, ठीक है, ये कर दिए और सबको ऊपर गुणा कर दिए और यहाँ नीचे दस से भाग दे दिए, तो हमें पता चल गया कितना आ गया। तो देखिए हमें पता चल गया एक सौ पाँच दशमलव तीन, ठीक है। और हमें लाभ निकालना है तो लाभ कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच दशमलव तीन रुपया जो आया है, और हमें सौ रुपये पर मतलब सौ वास्तविक मूल्य था, तो उसको हम जब माइनस करेंगे तो हमें वास्तविक मूल्य पता चल जाएगा, लाभ पता चल जाएगा पाँच दशमलव तीन परसेंट, ठीक है, यही आंसर हो गया।
तो इसका आंसर हो गया पांच दशमलव तीन, ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर हो गया। अगला सवाल देखते हैं, कह रहा है कि एक दुकानदार अपनी साड़ियों के मूल्य का लागत मूल्य से बीस परसेंट अधिक निर्धारित करता है और बोल रहा है कि तथा खरीदकर उसे दस परसेंट बाटा भी दे देता है। इस प्रकार दुकानदार को कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा, ये पूछा गया है। चलिए इसको बनाते हैं। तो देखिए लागत मूल्य हम सौ रुपया मान लेते हैं और अंकित मूल्य निकालेंगे तो क्या करेंगे, इस सौ गुने बीस पर बीस कहाँ से एक सौ बीस कैसे हो गया, क्योंकि उसमें बोला है कि बीस परसेंट अधिक करना है तो एक सौ बीस हो गया। और फिर उसमें बोला था कि दस परसेंट खरीदार को दस परसेंट बटा भी देना था तो नब्बे हो जाएगा, दस परसेंट उसमें कम करेंगे तो, तो कितना हो जाएगा, सौ गुने एक सौ बीस बटा सौ कर लेंगे, परसेंट है बटा सौ, इसमें भी परसेंट है तो कर लेंगे। अब इसको काट छाट करेंगे, गुना उना कर लेंगे, ये दो शून्य से यानी सौ से सौ खत्म हो गया, एक शून्य से एक शून्य, एक शून्य से एक शून्य और बारह नवा एक सौ आठ हो गया, इतना हो गया। अब हमें लाभ परसेंट निकालना है दोस्तों, तो लाभ परसेंट कितना होगा, तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ सौ था लागत और एक सौ आठ रुपया पता हो गया, तो लाभ कितना आया, आठ रुपया ज्यादा हो गया ना इससे, इसके तुलना में आठ रुपया ये ज्यादा हो गया, ठीक है ना, आठ रुपया ज्यादा हो गया, तो वही लाभ ऊपर लिख देना है। और ये बटा लागत कितना था सौ और गुने सौ काट कूट करेंगे तो कितना भाई, तो लाभ परसेंट इसको पता चल गया आठ परसेंट, ठीक है। तो लीजिए इसका आंसर हो गया आठ परसेंट, ऑप्शन नंबर बी। आगे बात करते हैं पांच नंबर, बोल रहा है कि किसी वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से बीस परसेंट अधिक है, अंकित मूल्य पर बीस परसेंट का एक बटा दिया जाता है, तो इस प्रकार बिक्री, बिक्री में विक्रेता को लाभ होगा या हानि, ये बताना है। चलिए देखते हैं। तो ये देखिए क्रय मूल्य हमने सौ रुपया मान लिया, अंकित मूल्य क्या करेंगे, सौ गुने बीस परसेंट बढ़ाने की बात बोल रहा था, क्या बोल रहा था कि बीस परसेंट अधिक दे रहा था, क्रय मूल्य अंकित मूल्य से उसके क्रय मूल्य से बीस परसेंट ज्यादा दे रहा था अंकित मूल्य, तो एक सौ बीस हो जाएगा, है ना, सौ गुने एक सौ बीस। अब इसी को काट छाट करना है तो एक सौ बीस को हम परसेंट है तो बटा सौ करके इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। और फिर बोला था कि विक्रय मूल्य अगर बात करते हैं तो विक्रय मूल्य क्या था, जो आया हमें एक सौ बीस, उसका कितना भाई, तो बीस परसेंट बटा भी कर देना था, तो बीस परसेंट बटा यानी कि कितना हो जाएगा, सौ में से बीस को कम करें तो अस्सी परसेंट, यानी अस्सी या बटा इसको सौ करके काट कूट करिएगा आप तो बारह आठे छियानवे यानी कि छियानवे रुपया हो जाएगा। अब हानि की बात कर लें तो ये एक सौ बीस था, ये छियानवे आ गया भाई, तो कितना का हानि हो गया, तो भाई चार का हानि हो गया। नहीं, पहले से देखिए ये क्रय मूल्य सौ था और विक्रय मूल्य छियानवे रुपया ना आ गया भाई, यहाँ से ना तुलना करना है, तो कितना की कमी बेसी हो गई, चार का, यानी क्रय मूल्य कितना सौ था और छियानवे रुपया विक्रय मूल्य हो गया, यानी कि सौ रुपया में खरीदे छियानवे रुपया में बेच दिए तो चार का हानि हो गया, ठीक है, सीधी सीधी बात दिख रहा है यहाँ पे, तो चार का हानि हो गया यानी चार रुपया इसका हानि होगा, यानी हानि की बात हो रही है, ठीक है, तो इसका आंसर हानि हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल देखते हैं, ये वाला देखिए, कह रहा है कि एक पंखे का सूची मूल्य पंद्रह सौ रुपया है, सूची मूल्य पर बीस परसेंट बटा दिया जाता है, अब किसी ग्राहक को कितना अतिरिक्त बटा दिया जाए कि उसका शुद्ध मूल्य कितना हो जाए, ग्यारह सौ चार रुपया हो जाए। तो चलिए सिंपल इस सवाल को देखते हैं।
तो देखिए अंकित मूल्य हमें पंद्रह सौ रुपया पता है। अब बोल रहा है पहला बट्टा जो है कितना परसेंट, पहला बट्टा कितना बोला है, तो बीस परसेंट की बात हो रही थी। अंकित मूल्य, अंकित अंतिम विक्रय मूल्य कितना बोला था, तो ग्यारह सौ चार बोला था, ठीक है। तो अब हम कार करेंगे क्या, तो पंद्रह सौ और यहाँ बीस परसेंट बटा करेंगे तो सौ माइनस बीस करेंगे यानी अस्सी, तो पंद्रह सौ का अस्सी परसेंट, और इसको जब सॉल्व करिएगा आप तो बारह सौ आ जाएगा। कैसे, जैसे ही यहाँ पे सौ लगाएंगे, एक सोना से एक सोना, एक सोना से एक सोना काटेंगे और डेढ़ सौ में आठ से गुना करेंगे, बारह सौ रुपया आ जाएगा। दूसरा बट्टा फिर देखते हैं, तो दूसरा बट्टा ये जो है बारह सौ आया, उसमें से ग्यारह सौ चार घटाइएगा तो छियानवे रुपया आ जाएगा। और दूसरा बट्टा परसेंट निकालना है तो जो छियानवे आया तो छियानवे और बट्टा में हमें पहला कितना आया था इसका, तो आया था हमें बारह सौ, तो बट्टा बारह सौ और गुने सौ, इसको काट कूट कर लीजिए। तो काट कूट करने पर हमें कितना आ रहा है, तो आठ परसेंट इसका आंसर हो जा रहा है, ठीक है। तो लीजिए इसका आंसर आपका आठ परसेंट ऑप्शन नंबर डी हो गया। अगला बात करते हैं ये वाला देखिए, कह रहा है एक घड़ी का निर्धारित मूल्य सात सौ बीस रुपया था, एक व्यक्ति ने दो क्रमित बट्टा करवाकर वह घड़ी कितना, तो पाँच सौ पचास दशमलव आपका अस्सी यानी आठ जीरो में खरीदी, और पहली बट्टा पर दस परसेंट था तो दूसरे बट्टे कितना का मान होगा, कितना परसेंट था। चलिए तो देखिए हम दूसरे बट्टा को हम एक्स परसेंट मान के चलते हैं और आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए उसके बाद हम क्या करेंगे, जैसे ही हमें दूसरा बट्टा पता चल गया एक्स परसेंट, अब प्रश्न से चलते हैं। तो सात सौ बीस रुपया की बात हो रही थी कि सात सौ बीस रुपया घड़ी की निर्धारित मूल्य था और बोला था कि दस परसेंट का बट्टा पहला पर दिया जा रहा था, ठीक है। और दूसरा बट्टा कितना था ये नहीं पता है, तो उसको हम एक्स मानते हैं तो सौ माइनस एक्स परसेंट हो जाएगा। और टोटल कितना दिया था पाँच सौ पचास दशमलव अस्सी रुपया उसका घड़ी का करवाकर मतलब पूरे पूरे में खरीदा था। अब इसके बाद में आगे सॉल्व करते हैं, तो कैसे सॉल्व करिएगा, जैसे ही सात सौ बीस है सात सौ बीस इसको बट्टा में सौ कर लीजिए, इसको भी बट्टा में सौ कर लीजिए यहाँ पे, और इसको भी बट्टा में दशमलव हटाने के लिए सौ कर लीजिए। और जैसे ही इसको काट कूट करिएगा, इस सोना से सोना काटिए, इस सोना से इस सोना काटिए, फिर इस दोनों से इस दोनों काट लीजिए, ठीक है। और इधर से बहत्तर से भी इधर इस सबको काट कूट करिएगा तो आपका कितना इधर सौ माइनस सिक्स बचेगा और उधर पचासी बच जाएगा। अब उसके बाद जैसे ही यहाँ पे ये सौ ये पचासी यहाँ पर घट के जाएगा और ये माइनस एक्स उस पर चला जाएगा एक्स, और ये घट के आ जाएगा पंद्रह। तो यही आपका दूसरा बट्टा जो होगा आपका पंद्रह परसेंट आंसर होगा। तो पंद्रह परसेंट ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो गया। आगे बात कर लेते हैं कि चीनी के मूल्य में पांच परसेंट के बाटा प्राप्त करने पर एक खरीदार जो है छह सौ आठ रुपया में दो किलोग्राम चीनी अधिक प्राप्त करता है और बोल रहा है कि चीनी का विक्रय मूल्य क्या होगा। चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए पांच प्रतिशत बट्टा की बात कर रहा था, और कितना केजी, दो केजी चीनी खरीद रहा था। तो सौ परसेंट पर निकालेंगे तो बीस से गुना करेंगे बीस पच्चीस सौ, तो इधरों बीस से करेंगे तो बीस दूना चालीस केजी हो जाएगा, ठीक है। तो चीनी का विक्रय मूल्य हमें निकालना आपको करना क्या है, टोटल कितना दिया था आपका, तो ए छह सौ आठ रुपया में खरीदारी हो रहा था, तो छह सौ आठ और ये चालीस और दो का डिफरेंस हो रहा है, कितना हो जाएगा अड़तीस, चालीस दो का डिफरेंस अड़तीस, तो अड़तीस से इसको भाग देंगे तो सोलह रुपया प्रति केजी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर सोलह रुपया प्रति केजी ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे देखते हैं ये वाला सवाल देखिए, अगर बीस परसेंट, बीस परसेंट और दस परसेंट क्रमिक बटे का एक समतुल्य बटा क्या होगा। ये तो सिंपल है, आसानी से बना सकते हैं। देखिए कैसे, तो देखिए हमने ट्रिक बताया है कि भाई सौ पहले लिख देना है, फिर सौ और कितना पहले बीस परसेंट, यानी कि बीस कम कर दीजिए तो यानी अस्सी बटा सौ, फिर बीस परसेंट बोला था तो बीस कम कर दीजिए तो अस्सी बटा सौ, फिर दस परसेंट तो दस कम कर दीजिए यानी नब्बे बटा सौ। अब इसी को सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा एकल। ये देखिए एक सोना से एक सोना, फिर एक सोना से एक सोना, फिर आपको एक सोना से एक सोना, फिर एक सोना से एक सोना, फिर एक सोना से एक सोना, मतलब पूरा सोना सब कट गया, कट जा रहा है, एक सोना बच जा रहा है, एक सोना बच जा रहा है तो क्या करेंगे, वही आठ नौ बहत्तर, फिर आठ से गुना कर लेंगे, फिर दस से भाग दे देंगे, एक सोना जो बच रहा है तो इतना आ जाएगा। और सौ में से जैसे ही इतना घटाएंगे तो बयालीस दशमलव चार परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बयालीस दशमलव चार परसेंट ऑप्शन नंबर आपका सी आंसर हो गया। आगे देखते हैं, ये देखिए अगला सवाल क्या है, बोल रहा है कि एक वस्तु पर एक वस्तु का जो है पंद्रह परसेंट बटा और दूसरे वस्तु का बीस परसेंट बटे के समान, तो दोनों वस्तुओं के मूल्य का अनुपात क्या होगा। सिंपल, चलिए इसको देखते हैं कैसे। तो देखिए पहला वस्तु का पंद्रह परसेंट, दूसरा वस्तु का बीस परसेंट, तो पहला और ये बटा में दूसरा हो गया, ये पहला, ये आपका बीस, आइए इधर से उधर गया तो पंद्रह परसेंट से परसेंट काट लीजिए, चार पचे पंचों का बीस, पाँच तीन पंद्रह, यानी कि चार बटा तीन, यानी कि चार अनुपात तीन इसका तीन इसका आंसर हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर चार अनुपात तीन हो गया, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं ये वाला कह रहा है कि ए ने ए, एक मेज जिसका अंकित मूल्य तीन हजार रुपया था और को क्रमशः दस परसेंट तथा पंद्रह परसेंट की दो क्रमिक बटे पर खरीदा, उसने एक सौ पाँच परिवहन पर एक व्यय किए किया तथा मेज को बत्तीस सौ रुपया में बेच दिया, उसके लाभ का प्रतिशत क्या होगा। चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए इसको कैसे बनाए हैं, ए के लिए मेज का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो आपको देखिए दिया गया था, कितना दिया गया था, तो तीन हजार दिया था ना, तो तीन हजार इसका क्या दिया गया था, अंकित मूल्य था, तो तीन हजार गुने और नब्बे, तो दस परसेंट की पहले बात बोल रहा था, तो दस परसेंट बट्टा जब होगा यानी कि सौ में से दस कम होगा तो नब्बे परसेंट, और फिर बोल रहा था कि पंद्रह परसेंट फिर, तो फिर पंद्रह परसेंट कम होगा तो कितना हो जाएगा, दस सौ में से पंद्रह यानी कि पचासी परसेंट। और फिर बोल रहा था उसमें कि उसने एक सौ पाँच रुपया परिवहन पर व्यय कर रहा था, तो वो भी आपका ऐड हो जाएगा। और तो चलिए अब इसको आगे बढ़ाते हैं, सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसको इन दोनों को सॉल्व करिएगा, तो जैसे ही इन दोनों को सॉल्व करिएगा तो आपका कितना आ जाएगा, बाईस सौ पंचानवे आ जाएगा, ठीक है। इसमें बटा सौ करके, ठीक है, फिर इसमें भी एक बटा में सौ करके, तो दो सौ तीन, तीन सोना से तीन सोना काट लीजिएगा, फिर आपका कितना हो जाएगा भाई, और एक सोना से एक सोना इसको काट लीजिएगा और उसके बाद सिंपल क्या कहते तीन गुने नौ है ना गुने पचासी, ये सब गुना गुना कीजिएगा बाईस सौ पंचानवे रह जाएगा, एक सौ पाँच है तो एक सौ पाँच। उसके बाद आपको क्या करना है, अब इसको दोनों को जोड़िएगा तो चौबीस सौ रुपया आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, क्योंकि विक्रय मूल्य कितना दिया था, बत्तीस सौ रुपया बोला गया था, ठीक है, मेज का विक्रय मूल्य दिया गया था, बेच बेचा गया, तो आपका क्या हो जाएगा बत्तीस सौ माइनस कितना आया था मेरे को चौबीस सौ रुपया इसका क्रय मूल्य आया था, तो घटा लेंगे तो लाभ पता चल जाएगा, तो घटा लिए तो कितना आ गया और आठ सौ रुपया इसका लाभ हो गया। अब हम लाभ परसेंट निकालेंगे तो आठ सौ बटा क्रय मूल्य यानी चौबीस सौ गुणे सौ, इसको काट कूट करेंगे तो सौ बटा तीन आ गया और सौ में तीन से भाग दे देंगे तो आ गया तैंतीस परसेंट, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो गया। आगे देखते हैं ये वाला सवाल कह रहा है कि ये किसी घड़ी का अंकित मूल्य जो है एक हज़ार रुपया है, एक फुटकर विक्रेता उसे दो क्रमित बटा पर, ठीक है, आठ सौ दस रुपया में खरीदता है, जिसमें एक बट्टा जो है दस परसेंट और दूसरे बट्टे का प्रतिशत क्या होगा निकालना है आपको। चलिए देखते हैं। अंकित मूल्य कितना दिया था, एक हजार रुपया, अंकित मूल्य पर कितना आठ सौ दस रुपया उसमें विक्रय मूल्य दिया था, अंकित मूल्य का विक्रय मूल्य, और बोला था कि पहली छूट के बाद में विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा भाई, तो एक हजार और कितना दस परसेंट पहले बोला था ना, तो यानी कि नब्बे हो जाएगा, दस कम करेंगे तो, और इसको जब सॉल्व करेंगे बटा सौ लगाकर, ठीक है, तो ये दो शून्य से दो शून्य क्या हो जाएगा कट जाएगा, यहाँ पे दस गुने नब्बे यानी कि नौ सौ आ जाएगा इसका, ठीक है, नौ सौ आ जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, दूसरा बट्टा निकालना है, तो दूसरा बट्टे कितना हो जाएगा, तो नब्बे सौ और सॉरी नौ सौ और कितना दिया था मेरे को आठ सौ दी, आठ सौ दस दिया था ना अंकित मूल्य का विक्रय मूल्य, तो वो हो जाएगा वो माइनस, तो कितना हो जाएगा नब्बे रुपया हो जाएगा दूसरा बट्टा। अब क्या करना है, दूसरा बट्टा परसेंट निकालना है, तो नब्बे अब बट्टा कितना आया था मेरा नौ सौ, तो बट्टा नौ सौ हो जाएगा, तो नब्बे बट्टा नौ सौ गुने सौ करेंगे, काट कूट करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे दस आ जाएगा, दस परसेंट ये दूसरा बट्टा होगा। तो इसका आंसर हो गया दस परसेंट, ऑप्शन नंबर डी। आगे बात करते हैं ये वाला, कह रहा कि एक फुटकर विक्रेता थोक विक्रेता से चालीस कलम और छत्तीस कलम की निर्धारित दर की पर खरीदता है। यदि फुटकर विक्रेता उनके उन कलमों को एक परसेंट बट्टे पर बेचता है तो उसका प्रतिशत लाभ क्या होगा। चलिए देखते हैं, इसको खरीदता है मतलब देखिए क्रय मूल्य छत्तीस और इसका चालीस, इसका विक्रय मूल्य हो गया, और पहले से सौ अगर मान के चलते हैं तो एक परसेंट का जब उसका सौ परसेंट पर तो मान के ही चला जाता है, एक परसेंट जब बटा बटा कीजिएगा तो कितना हो जाएगा निन्यानवे हो जाएगा। और इसको जब इसको आप इसको मल्टीप्लाई दोनों को कीजिएगा तो छत्तीस सौ और इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना हो जाएगा उनचालीस सौ साठ, और दोनों का अंतर कीजिएगा तो तीन सौ साठ आएगा अंतर। तो यही आपका लाभ परसेंट निकालिएगा तो तीन सौ साठ बटे छत्तीस सौ क्रय मूल्य के हिसाब से और गुने सौ काट कूट करेंगे और ये फिर छत्तीस से इसको भाग देंगे तो दस परसेंट इसका लाभ परसेंट आ जाएगा, ठीक है।
तो इसका आंसर होगा दस परसेंट। आगे देखते हैं ये वाला। अब देखिए कह रहा है कि एक व्यापारी किसी वस्तु का विक्रय मूल्य पर क्रय मूल्य से दस परसेंट अधिक अंकित मूल्य अंकित करता है, बेचते समय कुछ वह वह कुछ बटा देता है जिसमें जिसमें उसे एक परसेंट की हानि होती है, तो उसने कितना प्रतिशत बटा दिया। चलिए इसको देखते हैं। तो ये देखिए हमने क्या किया, तो देखिए इसमें क्या है कि क्रय मूल्य जो है आपका दस दस रुपया। तो देखिए चौदह नंबर क्या है, क्रय मूल्य जो है इसका सौ रुपया मान के चलते हैं, अंकित मूल्य कितना हो जाएगा एक सौ दस। कैसे, क्योंकि दस परसेंट ज्यादा की बात कर रहा था अंकित मूल्य पर, ठीक है। और ये विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा निन्यानवे हो जाएगा, चूंकि एक परसेंट की बटा हो रहा था, ठीक है, एक परसेंट का हानि की बात कर रहा था तो इसलिए एक, एक कम हो गया। और वहाँ पे देखिए, और दस परसेंट का वहाँ पे अंकित मूल्य पर बढ़ा दिया गया था और एक परसेंट का हानि भी हो रहा था, यानी टोटल मिला के कितना हो गया ए ग्यारह परसेंट। तो ग्यारह परसेंट, तो बटा परसेंट निकालेंगे तो ग्यारह बटा कितना एक सौ दस अंकित मूल्य पर निकालेंगे और गुने सौ, और इसी को काट कूट कर रहे हैं तो एक सोना से एक सोना, ग्यारह से ग्यारह काट दिए तो यानी दस बच गया, यानी दस परसेंट इसका आंसर होगा, ठीक है। तो इसका आंसर दस परसेंट हो गया। आगे देखते हैं ये वाला पंद्रह नंबर कह रहा कि बीजा के क्रम क्रमिक बटो बीस परसेंट, दस परसेंट और पाँच परसेंट, ठीक है, के तुल्य बटा ज्ञात करना है। चलिए देखते हैं इसको। तो हमने ट्रिक क्या बताया था कि सौ माइनस सौ गुने, पहले बीस परसेंट था तो अस्सी बटा बीस, फिर दस परसेंट बढ़ा देना था तो नब्बे बटा सौ, और फिर पाँच परसेंट बढ़ा देना था तो पंचानवे बटा सौ। अब इसी को सॉल्व कर देना है, ठीक है। ये सौ से सौ खत्म हो जाएगा, एक सोना से एक सोना, एक सोना से एक सोना, आठ नौ बहत्तर, फिर पंचानवे से गुना करिए, सौ से भाग दीजिएगा तो अड़सठ दशमलव चालीस हो जाएगा, सौ में से अड़सठ दशमलव चालीस घटेगा तो इकतीस दशमलव छः परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर इकतीस दशमलव छः परसेंट ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब अगला सवाल देखिए, ये वाला देखिए, कह रहा है कि वह एकल बटा ज्ञात कीजिए जो बीस परसेंट, दस परसेंट के दो क्रमिक बटे को समतुल्य है, ठीक है। तो ये सवाल बनाना है, तो चलिए इसको देखते हैं। तो वही ट्रिक करा इसमें भी काम करेगा। तो सौ आ माइनस सौ आगू ने पहले कितना बोला था बीस परसेंट, फिर क्या बोला था दस परसेंट, तो बीस परसेंट बोला था तो अस्सी बटा सौ, फिर दस परसेंट यानी नब्बे बटा सौ। अब इसी को सौ से सौ काट लीजिए, एक सोना से एक सोना, एक सोना से एक सोना, यानी आठ नौ बहत्तर, यानी बहत्तर सौ में से कम करिए तो अट्ठाईस परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अट्ठाईस परसेंट ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे बात करते हैं, ये लास्ट सवाल है, इसके देखिए कह रहा है कि एक वस्तु के क्रय मूल्य आपका नौ सौ रुपया पर बीस परसेंट, तीस परसेंट और चालीस परसेंट का क्रमिक छूट मिलता है, तो छूट के बाद वस्तु का कीमत क्या होगा। चलिए देखते हैं इसको। तो देखिए नौ सौ रुपया था, पहले कितना का छूट बीस परसेंट, उसके बाद तीस परसेंट, उसके बाद चालीस परसेंट, और इस सबको हम बीस परसेंट मतलब बीस, अस्सी बटा सौ, तीस परसेंट मतलब सत्तर बटा सौ और चालीस परसेंट मतलब नब्बे साठ बटा सौ। अब इस सौ से सौ देखो दो सोना से दो सोना काट लीजिए, एक सोना से एक सोना, एक सोना से एक सोना काट लीजिए, फिर एक सोना से एक सोना, नीचे दस बच जाएगा, आठ नौ बहत्तर में सात से फिर छः से गुना करेगा तो कितना आ जाएगा तीन हज़ार चौबीस, और फिर दस से भाग देंगे तो आपका आ जाएगा कितना, तो तीन सौ दो दशमलव चार परसेंट इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया तीन सौ दो दशमलव चार, ठीक है, इतना कीमत हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप जाकर कमेंट्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।